ठीटेसेंस अच्छा तो घाई आज का लेक्म में हम लिसकसन करेंगे और दो नू टाइप के लिलेशन्स अब कल का खास में हम अब बार도 संस ठीक है अच्छा तो पहले बटे हम यह रिकोल करते हैं कि अब तक हम क्या पढ़ चुके हैं यह ना देखो बटे बैसिकली और कि बैसिकली बैटे दो टाइब के रिलेशन के बारे में अब तक पढ़ चुके है ना एक टाइब का रिलेशन बैटे होता है जिसे कि एक लेशन है स्कम सेरे कहते ही ना सेरे केम सेट एक टाइक का रिलेशन है मतलव एक सथे एक सब्केर अलिए मॉन देला सकरूंटन में केसा रिलेट करें ओना है मैं एक सोने और डराओ और एक सेट B ले रहाऊं तो इसके अंदर एलिमेंट ले रहाऊं 4, 5, 6 और मानवेक रिलेशन है 1, 4, 1, 6, 3, 4, 3, 5 तो पुट्टी ये जो रिलेशन है ये सेट A से सेट B तक दिफाइंड हुआ है इस भी क्या हुआ है बैटे सेट A का एलिमेंट 1, सेट B का एलिमेंट 4 के साथ रिलेटेड है और 6 के साथ रिलेटेड है जेख सकते हूँ आइड सेटेकी हिरिेंट सेट C partners 또 के साहित तो ऐसा रिलेक्शिण एंट से एक दूसरे स्टक्ट possession क्या परण है जो कि एक सेट से वही सेल सबस्सक्राइब हो दिखायन है teach इसका मतलब है कि R is a relation from set A to set A itself तो इसमें क्या होता है ना कि set A के अंदर जो elements से उनको आपस में relate कर वा रहा है जैसे कि एक example देता हूं मानों set A के अंदर element है 1,2,3 and suppose there is a relation R कोई चीज on R is a relation on set A तो बटे में यह जो R है relation on set A का कहने का मतलब है from set A to set A और मानों इसके अंदर order pair है 1,2,1,3,2,2,1 तो इह relation में हम क्या कर रहे है ना set A के जो अंदर में जो इनो element है उनको आपस में relate कर वा रहे है ना और relation के अंदर यह देखो order pair से यह order pair से पता चलता है कि set A के अंदर जो element 1 है वो 2 के साथ related हो रहा है ना और set A के अंदर जो element 1 है वो 3 के साथ भी relate हो रहा है ना set A के अंदर जो element 2 है वो अपने साथ relate हो रहा है और वो उसके साथ 1 के साथ भी relate हो रहा है तो एससे करके इस type के relation में हम क्या करते हैं एक set के अंदर वाले element को आपस में relate करवाते हैं तो इहीं जो second type का relation है जो कि एक set से ओई set तक defined होने वाला relation है इसी के एक type हम पढ़ चुके हैं identity relation तो थोड़ा उसको recall करते हैं identity relation में हमने क्या पढ़ेते फिर कुछ practical example दुबारा से लेंगे ताकि हमें फिर से याद आ जाए कि इस पुटि आइडेंटिटी सपोज मेरे पास एक set एए है उसका अंदर element है 1,2,3 अच्छा एक relation में लिख रहा हूं उसके अंदर में और प्यार रख रहा हूं 1,1 2,2,3,3 इस relation में क्या हुआ है इस relation में हुआ है इस relation में हुआ क्या है बेटे न सेट एक अंदर जो तीनों element है वो सिर्फ और सिर्फ अपने साथ ही related हो रहे हैं और सेट एक सारे के सारे element के साथ हिसा हो रहा है मतलब a का element 1 अपने साथ relate हो रहा है 2 अपने साथ relate हो रहा है 3 भी अपने साथ relate हो रहा है तो मैं इसा बोच सकते हैं कि every element of set a keep in mind I am focusing I am emphasizing the word every every element of set a is being related to itself only मतलब यहां पर 1 सिर्फ और सिर्फ अपने साथ relate हो रहा है 2 भी सिर्फ अपने साथ relate हो रहा है 3 भी सिर्फ अपने साथ relate हो रहा है और one set a के तीनों के तीनों element ऐसे हो रहे हैं तो इस टाइप के relation को हम क्या बोलते हैं बेटा आइडेंटिटे रिलेशन यह है आइडेंटिटे रिलेशन और इसको हम डिनोट करते हैं capital A और नीचे फोटा सा A लिपके तो आइडेंटिटे रिलेशन का डेफिनिशन बोलता है कि every element of set A must be related to itself only यहां पर दो वर्ड बहुत important है एक वर्ड जो में बिगिनिंग में यूज करा हूँ every और जो वर्ड में end में यूज करा हूँ only यह दोनों वर्ड आइडेंटिटे रिलेशन के लिए बहुत important है every word इस्तमाल क्या जा रहा है मतलब set A के अंदर के तीनों element के साथ इसा होना चाहिए अगर बैटे मैं एक relation लिख रहा हूँ मानों उसके अंदर order पर रख रहा हूँ 1122 तो बैटे यह identity relation नहीं होगा क्योंकि identity relation के हिसाब से सबके सब अपने साथ रिलेटेड होने चाहिए जबकि यहां पर वान तू यह दोनों अपने साथ रिलेट हो रहा है नेकि यह अपने साथ रिलेट नहीं हो रहा है कि अच्छा और एक में relation एकना 1122 33 यह वाला relation भी identity relation नहीं होगा क्योंकि नहीं होगा क्योंकि यह सेकेंड वाला ही जो वार्ड में लिखा हूं उल्ली अपने साथ साथ रिलेट हो रहा है तो एडेंटिटी रिलेशन में यह अलावड नहीं है इसी बज़े से बड़े यह दोनों अच्छा तो एक प्रैक्टिकल एक्जाम्पल लेते हैं जैसे कि मानों में सेट एक के अंदर बटे तीन लाइन रखता हूं यह यह अपने साथ पारलल नहीं हो रहे है यह अपने साथ पारलल यह मतलब किसी के साथ पारलल नहीं हो रहे हैं आप इसे विजुलाइज कर सकते हो मानों यह लाइन है यह लाइन है मतलब सेट ए से सेट ए तक एक रिलेशन में डिफाइन कर रहा हूं और उसको लिख रहा हूं एक स्कॉमा वाई सच दाट एकसी पारलल तू वाई रोटे यह रिलेशन में कौंट से ओरर प्यार आएंगे पहला बात है यह रिलेशन ऑन सेट है मतलब सेट एक और जो अंदर जो एलेवेंट है उनको आपस में रिलेट करवाना है और कैसे करवाना है बेटे यह भी पेयर का जो दोनों मेंबर होंगे वो दोनों मेंबर एक उसरे के साथ पारलल होने चाहिए अच्छा मतलब फॉस्ट मेंबर सेटेंड मेंबर के साथ परलल होना चाहिए अच्छी पुटी देखों यहां पर अगर हम इसका आरो डाइग्रम बनाते हैं तो और वितर से हमको समझ में आ जाएगा करें और सेटे से डेंट अट अशलबार रहे हैं तो इसको या और करेंट करवा सकते हैं आप बोलो यहां पर इस रिलेशन के अंदर रह सकता है नहीं रह सकता क्यों कि रिलेशन के अंदर कोई भी अड़ प्यार है इसका मतलब प्यादा निमबर दूसरा अबर दूसरे के साथ पारलाल है और L1 L2 ते दूसरे के साथ पारलाल नहीं दिया है तो पुटे L1 L2 के साथ रिलेटेड नहीं हो सकता L1 L3 के साथ रिलेटेड नहीं हो सकता लेकिन हमें पता है कि L3 L9 is पारलाल टू इसल ल जरुर L1 के साथ रिलेटेड हो सकता है उसी आर्गुमेंट से L2 स्रसिकार प्यार नहीं हो सकता है इसके अंदर बटे तीन ही ओरड़ प्यार बनते हैं ल1, L1, L2, L2, L3, L3 यह रिलेशन के अंदर बटे सेट एका एब्री एलेमेट अपने साथ रिलेट हो रहा है ना और सिर्फ वार सिब अपने साथ रिलेट हो रहा है तो हम बोल चाते हैं कि इन दीस रिलेशन एब्री एलेमेंट अफ सेट इस बिंग रिलेटे तो इसलफ उल्ली तो यह होता है हमारा बैटे आइडेंटिटी रिलेशन ठीक है ना अच्छा तो बेसिकली बैटे मैं अगर आपको कोई भी एक सेट देता हूं और उसके उपर मैं अगर आपको एक आइडेंटिटी रिलेशन बनाने के लिए बोलू तो आप बड़े आराम से खुझ से बना सकते हो ना देखो बैटे एनी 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 मैं आपको कोई भी सेट द से रिलेशन अपको शेट वाइस मतले है लिए अब अगर वेहां करना देका आपका आएडेंटिटी डिलेशन तो उसी तरह बड़ेशन अगर मैं एक सेट वी लिखें उसके नदर वाल्यू बनी जीःति अटिकूग भी लाड़े इसका जो आइडेंट्र रिलेक्शन होगा उसके अंदर क्या उडर्ड पर आएगे बाटे, 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 यह होगे आइडेंट्र रिलेक्शन और सेटर B बाटे, अब और यह टाइक रिलेक्शन के बारे मां पढ़ने जा रहा है विच इस काल्ड reflexive relation दीजी बाटी तो reflexive relation है ये भी मतलब defined होता है on a set मतलब set a से वही set a तक defined होने वाले तो relation से उनके types पढ़ने जा रहे हैं तो reflexive relation उनमें से एक type है और बाटा सबसे important बात है कि reflexive relation के definition and identity relation के definition के बीच में सिर्फ एक ही वाड का अग्दर है और वो अभी थोड़ी दिर में समझ में आ जाएगा तो पहले तो हम कुछ एक्जाम्पल से हमारा एक्स्प्लाइनेशन स्टार्ट करते हैं ठीक है ना जैसे कि बेटे मानो मैं आपको एक सेट एर गया हूँ और उसके अंदर है तीनों एलेमेंट है 1,2,3 और मैं कुछ रिलेशन उसके उपर डिफाइन करता हूँ मतलब there are some relations which are defined on set है मैं कुछ रिलेशन ऐसे लिखता हूँ R1, 1,1,2,2,3,3,R2,1,1,2,2,3,3,1,2 आर्थी लिखते हैं 1,1,1,2,1,3,2,1,2,2,3,3,1,3,2,2,3,3,1,3,2,3,3 पूटे इसे करके मैं तीन लिलेशन लिखा हूँ अब यह तीनों रिलेशन को हम reflexive relation बोलते हैं कारण बाद में समझेगे पहले तो यह तीनों रिलेशन में क्या खासी अत्यों देखते हैं इसा क्या characteristic है जो कि यह तीनों रिलेशन के अंदर है इसमें भी है 1 1 2 2 3 3 इसमें भी है 1 1 2 2 3 3 इसमें भी है 1 1 2 2 3 3 तो इस तीनों रिलेशन के अंदर हो क्या रहा है बटे ना सेड एक अब्री सिंगिल एलेमेंट इस बेंग रिलेटेट इसमें रिलेटेट रहा है तो बटे एसे रिलेशन को हम बोलते हैं रिफ्लेक्सिव रिलेशन में कोई भी एलेमेंट बचना नहीं चाहिए सारे के सारे एलेमेंट अपने साथ रिलेट होने चाहिए हैं क्या एसे रिलेशन को हम बोलते हैं और अब आज डिकंए अगर आप रिलेशन के आर्टू आंड आर्टी को अपजुर करो को आप बटे और तुमें एबरी एलिमेंट अपने साथ रिलेट हो रहे हैं, इसलिए तो उसको रिफलेक्सी बोल रहे हैं, उसके साथ-साथ element 1 element 2 के साथ भी relate हो रहा है उसी तरह आर्थी में भी देख सकते हो सारे element अपने साथ relate हो रहे हैं उसके साथ वो ही set एक है दूसरे element के साथ भी relate हो रहे है तो बटे keep in mind reflexive relation में हमें कोई भी problem नहीं है अगर एक element मतलब दूसरे element के साथ है से टेका एक element से टेका और एक element से साथ अगर रिलेट हो रहा है तो हमें उसे कोई इतराज नहीं है कि यूदि बेटा reflexive relation का एक ही बस necessary and sufficient condition होता है एक ही बस necessary and sufficient condition necessary and sufficient condition और necessary and sufficient condition बड़े necessary का मतलब है जरूरी मतलब यह नहीं होगा तो नहीं चलेगा sufficient मतलब enough अगर इतना हो गया तो हो गया बाकी और कुछ हो ना हो हमें कोई परक नहीं परता तो इतना ही है ना सेट एक एद्धी element अपने साथ related होना चाहिए अब वो अपने साथ साथ दूसरे के साथ रिलेट हो रहे हैं हमें उससे कोई पेतराज नहीं है reflexive relation में कोई problem नहीं आता है तो बैटे यह फीनों हुए reflexive relation अच्छा एक example हम और लेते हैं आग फोर लेता हूँ इसके अंदर में element रखना हूँ 11 22 अच्छा क्या यह reflexive relation कहलाएगा नहीं नहीं कहाएगा और उतना ही है सेट के अंदर के सारे element अपने साथ रिलेट हो रहा है तो भी अपने सा रिलेट वो रहा है लेकिन फी रिलेट वो नहीं हो रहा है अपने साथ इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा है ना एंपने साथ रिलेट यहां पर नहीं हो रहे हैं इसलिए यह भी रिफ्लेक्सिव नहीं होगा ठीक है ना तो अब बात आता है कि कि किसी भी रिलेशन को हम कब रिफ्लेक्सिव रिलेशन ना बोले मतलब कब किसी भी रिलेशन को हम रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं है बोलके रिजेक्ट करते हैं कि बैटे आपको बस इतना ही देखना है आपको बस इतना ही देखना है सेट एक अंदर जितने भी ऐलेमेंट ह तो सब के सब अपने सारे होना चाहिए अगर बेटा आपको कम से कम एक element ऐसा नजर आ गया से ठीक हा जो कि अपने साथ रिलेट नहीं हो रहा है तो बेटे हो गया बाद बस इतना है ठीक है ना और रिफ्लेक्सिब रिलेशन में ध्यान रखो एक element दूसरे element के साथ भी रिलेट हो सकता है अमें उससे कोई प्रॉब्लेम नहीं है अच्छा एक इंट्रेस्टिंग सा बात देखो बटे इस पहला बाला अच्छा भी प्रॉब्लेक्सिब डिलेशन में लिखांगा रवान कि एक स्पेसल टाइप का रिलेशन है जो के आल्रेड़ निसके बार हां पड़ चुके है तिस वाट इस आइडेंटिटीटे डिलेशन नवे इस तो होता है ना फेलेटाए कि अंदर के सारे सिर्फ वर सिप अपने सा रिलेट होते हैं ऊसरी को भूत ये लिलेशन माट आप देख सकते हो कि identity 雇 अल्सो और ईफ्लेक्सि कि उपी?. दे जिसे कि यहités अगुआ रिफ्लेक्सिब डिलेशन है कि नहीं कि क्यों नहीं है depressed क्यों नहीं के हिसाब से जिए जबकि रिफ्लेक्सिमwać पशिते ẩ्ष में एसा जरूए नहीं कि ही तु टूर मैं टिश सब्सक्रावे स्ट्रे कि अवर्फिरेश्टे के बीड्टि होने के लिए सारे अपने साथ होना जरूवी है अपने साथ दूश्रों के साथ रिलेट हो सकते हैं तो यह हो गया बाद यहां से हम कुछ इंट्रेस्टिंग सा बात सिखें बैटे कि आइडेंटिटे रिलेशन कि इसे रिफ्लेक्सिग रिलेशन इसे बर्सा कि इस नौट ऑल्वेश्टिंग अच्छा और एक इंट्रेस्टिंग सा बात है आप देख सकते हो ऊपार अहीं आइडेंटे रिलेशन वेटे उसके अंदर अभ्यासली सेट के अंदर तीन एलेमेन्ट है तो उसके उपर जो अभ्याटे आप दू पर यह तीन और पर आल्प्यार आजाते हैं तो किसी भी Rolation को Reflexive होने के लिए यह तीनों और पैर उसके अंदर होना है मतलब होना ही एक तीनों और पैर में से कोई भी एक और पैर मिसिंग है तो वैटा हम उसको और प्रश्राइश को नहीं कहेंगे तो हम ऐसा बहुत सकते हैं कि सबसे छोटा रिफ्लेक्सिम होता है यहां पर इसके अंदर जो तीनों के तीनों के तीनों और प्यार हर रिलेशन के अंदर चाहिए उसको रिफ्लेक्सिम होने के जिए हुआ हम बोल सकते हैं कि आइडेंट रिलेशन अब कुछ एग्जांपल प्रैक्टिकल एग्जांपल रिफ्लेक्सिम रिलेशन के अच्छा तो अभी सबाल आता है कि अगर किसी भी इरिफ्लेक्सिम रिलेशन हो हम्हें किसे रिफ्लेक्सिम रिलेशन प्रू Украї करते हैं कि रिफ्लेक्सिम होने के लिए हम बस इतना प्रूव करना एं कि कि सेट के अंदर के सारे अपने साथ रिलेट हो रहे हैं इतना बस प्रूब कर देना है अब यह अपने साथ साथ दूसरों के साथ रिलेट हो सकते हैं लेकिन वह हमें चेक नहीं करना है हमें सिर्फ इतना चेक करना है कि सारे अपने साथ रिलेट हो रहे हैं अच्छा अगर किस अपने सा रिलेट ना हो तो हम बोल देंगे कि यह इस इस नॉट एक चलो कि इवेटे देखो इलॉस्ट्रेशन वान करें लेट सेटेंगल ने प्लेट में इतने ट्रैंगल ने उनको लेकर एक सेट बना हुआ है और यह रिलेशन आर गिया है और क्यों रिफ्लेक्सिव है पूर यह देखते हैं तो पहले तो बैटें कुछ समझ लेते हैं एक plane में जितने triangle है उनको लेके set बना हुआ है और उसका नाम है set A और यह relation इसी set A के उपर defined है और relation का definition है is similarity मानो example लेते हैं मानो एक plane में चार triangle है triangle 1, triangle 2, triangle 3, triangle 4 और इनी चारो triangle को लेके मेरा set A बना हुआ है अब देखो बेटे इस relation है r is equal to x, y such that x is similar to y और आप सबको पता होगा कि दो triangle similar होने का क्या मतलब दाई कि दोनों का खली size अलग-अलग हो सकता है लेकिन proportional रहते दोनों equally proportional होते हैं दोनों के sides, दोनों के angle equally proportional होते हैं ठीक है? अच्छे बेटे देखो मानो suppose मेरा यह जो relation है sorry मेरा यह जो set A है उसके अंदर यह चार triangle है मानो मुझे यह पता नहीं कि उन में से कौन किसके साथ similar है मुझे पता नहीं मानो tangle 1, tangle 2 के साथ similar है या पिर नहीं है triangular, triangle 3 के similar है या पिर नहीं है बस मुझे पता नहीं and I also don't care when I am talking about reflexive relation I don't care reflexive relation होने के लिए उसके अंदर के सारे element अपने साथ relate हो जाना चाहिए और यह अपने साथ साथ दूसरों के साथ अगर relate होते हैं चलेगा, नहीं भी होते हैं तो भी चलेगा तो बटे देखो आपका set के अंदर जो चारों triangle है हमें पता है कि अभी triangle is similar to itself तो बटे अभियस्ली triangle 1 अपने साथ similar होगा, मतलब इसके अंदर एक ordered pair मिल गया है, triangle 1 triangle 1 triangle 2 भी अपने साथ relate जरूर होगा triangle 3 भी अपने साथ जरूर relate होगा triangle 4 भी अपने साथ जरूर relate होगा यह तो इसके अंदर रहेंगे अभी इनके अलाव अगर कुछ extra order pair भी आ रहे है मानो, suppose triangle 1, triangle 3 के साथ similar हो रहा है तो वह बाल order pair भी आ जाएगा बट हमें उसे कोई लेना जान नहीं है इसके अंदर के सारे limit अपने साथ relate हो जा रहे है अपकोर्स, yes, this is a reflexive relation तो कारण क्या होगा कि every triangle is similar to itself और आर मींज इस पारलर जोगा अब क्या रिफ्लेक्सिट है मतलब हमारे जो relation में हमारे जो set है उसके अंदर एक plane में जितने line है उनको लेके set बना हुआ है और for example मेरे plane में मानो L1, L2, L3, L4 इसे करके मेरा चार line को लेके मेरा set है अब relation है each parallel मतलब हमारे इस relation के अंदर जो order पर आ जाएंगे एक्स कॉमा वाई such that x is parallel to y and this relation is defined on set है अभी reflexive है की नहीं है अच्छे reflexive होने के लिए बस सारे limit अपने सा rate हो जाना चाहिए दूसरों के सा related हो या ना हो कोई problem नहीं हो भी चलेगा नहीं भी हो चलेगा अच्छे को every line is parallel to itself राइट तो मतलब इसके अंदर यह बहला और प्यार तो अच्छे के अंदर आएंगे आएंगे अब इनके साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा ओडर प्यार आभी सकते नहीं भी आ सकते डिपेंडिंग कि L1, L2, L3, L4 मतलब mutually कोई किसी के साथ परलल नहीं है या उन में से कोई है दो जो कि एक पिसरी के साथ परलल है तो यह तो डिपेंड करता है लेकिल सब्सक्राइब तो इस सेट एक अंदर कोई अगर एलिमेंट या कोई अगर लाइन है तो अपने साथ दरूर रिलेटेड है इसलिए इसलिए इस इस प्लेक्सिट कि अब हम बात करेंगे कि सिमेट्रिक रिलेशन की बारे में ठीक है ना कि अब करेंगे के लिए पहले हम कुछ एक्जांपल की मदद लेते हैं अच्छा और एक बात मेरे मुझसे छूट गया बटे आप देखो यहां पर यह जो इन ने लिखा था उनमें असे जो तीसाला डिय्शन डिखा ह्ता सेट के उपर यह पूरा का पूरा एसे का काटीजन प्रड़्ट देखा होगा आपको ना एंटु ए को और मैंने बोला था कि काटीजन प्रड़्ट का एक सॉब सेट एक रिलेशन होता है तो और एंटु एक अपना भी सबसेट होगा defenders हमें पता है सेट एक योपर universe relation है and obviously universal relation भी reflexive होगा इस पर निव्यूर्सल रिलेशन के अंदर तो सारे order pair आ जाते तो उसके अंदर 1,1,2,2,3,3 वाले order pair तो आएंगे ही आएंगे इसलिए universal relation भी क्या होगा वेटा रिफ्लेक्सिव होगा अब सिमेट्रिक रिलेशन का रिलेशन को समझने के लिए कुछ एक्जाम्पल की मदद देते हैं ठीक है मानो मेरे पास एक सेट ए है उसके अंदर अंदर एलिमेंट है 123 123 और मैं कुछ रिलेशन ले रहा हूँ 1221 और 211 1221 और 3 11 22 और फोर 1221 और 2223 1331 यह कुछ मैंने रिलेशन्स लिखाऊं सेट एक के उपर और यह जो चारों रिलेशन ने इनको मैं बोलता हूं सिमेट्रिक रिलेशन अब क्यूं सिमेट्रिक रिलेशन बोलता हूं थोड़ी दिर में देखेंगे फिलाल अब देखते हैं कि इनके अंदर यह चारों के अंदर क्या एक कॉमन क्यरेक्टरिस्टिक है क्या हो रहा है यह चारों के अंदर देखो बेटें अब रिलेशन बोलान को जरो अब जरू करों कि इससे बेटें वान टू नाम का ओड़ाप्यार है उसके साथ बेटें वान टू को अगर उल्टा दो तो टू यह नाम का ओड़ाप्यार भी इसके अंदर है ना बाट्ट? तैक रिलेशन आर्टू के अंदर बड़े देखो 11 नाम का उर्टाओ तो वही वन वन वनीं आयगा जो कि है उसके अंदर फिट्री हो तो उसको उल्टाओ के वही टित्री आयगा जो कि उसके अंदर है R4 में 1,2 है उसको उल्टाओ तो 2,1 भी है 2,2 है उसको उल्टाओ तो 2,2 कोई है 3,3 है तो 3,3 को उल्टाओ वही 3,3 वो भी है 1,3 है उसको उल्टाओ 3,1 वो भी है तो पटेक इंट्रेस्टिंग सा चीज हम नोटीस कर रहे हैं कि ये चारों रिलेशन ने बटेक For every order pair A,B अगर ये चारों रिलेशन के आँद देखें इनके अंदर अगर कोई भी order pair A,B महजूद है तो पटेक उसका reverse बाला order pair B,AB इनके अंदर जरूर महजूद हो रहा है आप देख लो अगर इनके अंदर A,B नाम का order pair आ रहा है तो उसको reverse कर दो, उसको उल्टा दो B,A नाम का order pair भी इनके आदर जरूर आ रहा है इस टाइप का रिलेशन को हम बोलते हैं symmetric relation तो symmetric relation का fundamental definition क्या होगा नहीं वेटे इन्हें रिलेशन, इन्हें symmetric relation इन्हें symmetric relation for every order pair A,B in a symmetric relation मानो उसका नाम रहा है in every, in a symmetric relation R for every order pair A,B for every order pair A,B of R there is also the order pair B,A enough तो symmetric relation के अंदर कोई भी order pair A,B अगर लो तो पैटे उसके लिए उसके अंदर B,A नाम का order pair भी महचूर होता है तो हम उसको symmetric relation बोलेंगे अच्छा अब बात ये कि कब हम एक relation को symmetric relation नहीं बोलेंगे सपोज पैटे एक example लेते हैं मैं एक जांपल लेता हूँ R5 उसके अदर में element रहा हूँ 1,2 1,1 2,3 3,2 अब देखते हैं ये वाला relation को क्या symmetric है की नहीं अब देखो वेटा R5 में अब देखते हैं 2,3 order pair है उसका उल्टा वाला 3,2 वाला वाड़ पैर गे 1,1 को उल्टा हो तो वही 1,1 हो भी है लेकिन 1,2 order pair है लेकिन उसका उल्टा वाला 2,1 नाम का order pair इसके अंदर नहीं है अगर आपको बस एसा कोई एक कम से कम कोई एक order pair नजर आ जाए A,B और ये उसके अंदर ना हो तो हम उसको symmetric नहीं बोले क्योंकि बटे इसके अंदर अगर कोई भी और ये भी है तो मतलब कम से कम एक order pair आप दिखा दो ये भी इसका उल्टा वाल और पर अगर इसके अंदर ना हो तो हम इसको symmetric नहीं बोलते हैं तो इसके अंदर 1,2 है लेकिन 2,1 नहीं है इसलिए हम इसको symmetric नहीं बोल सकते हैं अचा एक बार हाओ वेटें एंप्य रिलेस्ट्रि एंप्य रिलेक्षिन क्या यह symmetric होगा की नहीं होगा अच्च आप देखो एक प्रक्टिकल एक्जाम्पल हम लेते हैं, रियल लाइफ एक्जाम्पल, सपोज आप एक मंदिर जा रहे हो और मंदिर के सामने एक नोपीस बोड लगा है, और उसमें लिखा है कि अगर बैटे आप जूता पहन के आये हो, तो बाहर जूता खोलो और अंदर जाओ, जूता बाहर खोल के अंदर आपको जाना है, कंडिशन बस इतना है, अगर आप आए हो, तो बाहर जूता खोलो और अंदर जाओ, ठीक है ना, अच्छा, एक बंदा गया, और वो बिल्कुल जूता ही नहीं पेना है, तो क्या उसके ओपर वो कंडिशन अप्लाइड होगा, नहीं हो क्योंकि उस दुठा तो बहुतं पेना ही नहीं है, तो उसको तो जूता खोल के बाहर अखना ही नहीं है, उसको डायेट मंदिर के अंदर अंधर आइंट्री करना है, तो इसका मतलब बैटे, हम उसके उपर क्यों, condition apply नहीं कर रहे हैं, कि बैटे, हो सुर्वाज में ही मतलब दुटा पहना ही नहीं है ने बटे वेसी तरह यहां पर भी देखो empty relation को हम of course symmetric कहेंगे yes it is symmetric क्यों बेटे क्यों बेटे empty relation के अंदर तो कोई order pair है ही नहीं अगर बेटे relation के अंदर एक order pair भी होता तो बेटे आपको चेक करना है कि बीए भी उसके अंदर है की नहीं अगर फर every order pair AB there is an order pair BA then it is symmetric अगर आप कम से कम एक order pair AB दिखा दो जिसका reverse बाल order pair BA इसके अंदर ना हो तो हम उसको symmetric नहीं करेंगे अब R6 के अंदर कोई भी order pair नहीं है तो बेटे यहां पर symmetric का जो condition है ओ यहां पर बिल्कुल apply नहीं होगा यह beginning सही हम बोल देंगे येस इतीज सीमेट्रीक येस इतीज सीमेट्रीक ठीक ना उसी तरह बेटे यूनिवर्सल रिलेशन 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 कि A into A कि A symmetric होगा अपकोर्स होगा कि यूनिवर्सल रिलेशन के अंदर सारे order pair आ जाते हैं नोट में कि वे टाइं एंप्रेलेशन इस अलसो सीमेट्रीक अन्यूनिवर्सल रिलेशन इस अलसो सिमेट्रीक हहां अच्छा इडेंटिटीटीटी रिलेशन हिज अलसो पर 1122 33 अलसो को वनको उल्ट आगा ठुक्त थे अलसो को जैसे कि गुश्य कंदर अदर कि ज düşम थे का भी अबाट आता है कि कुछ एक्जापल लह इनको सिमेट्रिक है की नहीं है वह सब भी टेक करते हैं जो कि कलके में करेंगे हुराल क्लास में सिमेट्रिक एक प्राक्टिकल एंपल लेते हैं लिभलेग्जामपल और और बटे यह एक्जाम्पल को मैं यहां पर लिखता हूं आपके सामने आप देखोगे एक सेट में ले रहा हूं सेट आओ और लाइन इन ए प्लेंट और एक रिलेक्शन में उसके अंदर बना रहा हूं एक्स कमा वाई सच देट एक्स परपेंडिकुलर टुवाई इस रिलेशन इस आउन सेट अब बात यह है कि क्या यह रिलेशन सिमेट्रिक है रेकुड़ा अपकोर्स है क्योंकि ज़रा सोचो अगर बेटे आपके प्लेन में मानो उसके अंदर से दो लाइन ल1, L2 है अब आप देखो अगर L1, L2 के साथ परपेंडिकुलर है तो अब्धियसली L2 भी L1 के साथ perpendicular होगा तो इसका मतलब अगर इसके अंदर L1, L2 नाम का order pair है तो उसका उल्टावल ओर प्यार L2, L1 भी इसके अंदर आ जाएगा एसा कोई भी order pair अगर इसके अंदर L1, L2 आ रहा है तो उसका उल्टावल आउड आप्यार भी इसके अंदर आ जाएगा तो यह से सिमेट्रिक अच्छा एसा भी हो सकता है कि आपके प्लेयर में जितने लाइन हो ओ लाइन में से कोई भी किसी के साथ पर्पेंडिकुलर नहीं है जैसे कि मानों यह बनाया कुछ यह मैं कुछ लाइन बनाया कि देखो यह जो चार लाइन में बनाया जी कि चारो लाइन कोई किसी के साथ पर्पेंडिकुलर नहीं है तो अब्येसली बेटे इस रेलेशन के अंदर यह चारो लाइन को लेकर मैं इस उससेट बनाय को उपर अगर अप्लाए करू तो मुझे को बीए है कि नहीं चेकी नहीं करना है तो आज के लिए इतना ही करते हैं कल का क्लास में हम करेंगे छीचे गाइज थैंक यू थैंक यू थैंक यू वेरे मुच्छ